तो दोस्तों, अगर हमारी आठवीं, दसवीं, बारहवीं, जेबीटी या एच टेट की मार्कशीट गुम हो गई है या चोरी हो गई है या किसी कारणवश ख़राब हो गई है तो दोस्तों हम अपनी डुप्लीकेट मार्कशीट दोबारा से भिवानी बोर्ड से मंगवा सकते हैं, चाहे वह HBSE board की हो या फिर हरियाणा ओपन बोर्ड की हो, दोनों को घर बैठे मंगवा सकते हैं। ऑनलाइन कैसे अप्लाई करेंगे वो जानेंगे आज की वीडियो में। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि इसी प्रकार की अपडेट मैं आप तक लेकर आता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हमें सरल हरियाणा पोर्टल पर विजिट करना है। कुछ इस प्रकार का पेज आपको देखने को मिल जाएगा। इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से डायरेक्ट आप यहां पे विजिट कर पाएंगे। उसके बाद हम यहां पे लॉगिन आईडी डालेंगे, पासवर्ड डालेंगे और सबमिट कर लेंगे। अगर लॉगिन आईडी कैसे बनानी है वो आपको नहीं पता दोस्तों, उसकी भी मैंने वीडियो बना रखी है, वो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से वो वीडियो देख के अपनी लॉगिन आईडी बना सकते हैं। उसके बाद ये चलिए मैं यहाँ पर लॉगिन कर लेता हूँ। आईडी डाल करके सबमिट करेंगे तो हमारा लॉगिन हो जाएगा पोर्टल। और यहाँ से मैं इसको स्किप कर देता हूँ और ये स्किप कर देता हूँ, तो हमारे सामने कुछ इस प्रकार का पेज खुल के आ जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो अभी हमें क्या करना है, हमारी लेफ्ट साइड में देखिए अप्लाई फॉर सर्विसेज का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे हमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद व्यू ऑल अवेलेबल सर्विस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने काफ़ी सारी सर्विसेज है वो खुल के आ जाएंगी। तो हमें बेसिकली कुछ नहीं करना है, थोड़ा स्क्रॉल अप करेंगे तो यहाँ पे राइट साइड में सर्च बार का ऑप्शन है, तो यहाँ पे डायरेक्ट हम सर्च करेंगे board of school education Haryana या फिर भिवानी एंटर कर सकते हैं, ठीक है। जैसे टाइप करेंगे तो हमारे सामने देखिए तीन ऑप्शन खुल के आ गए हैं। तो सबसे फर्स्ट ऑप्शन है duplicate certificate board of school education Haryana Bhiwani, तो इस वाले ऑप्शन पे हमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद सबसे पहले हमारे पास जो पहला डॉक्यूमेंट है दोस्तों वो हमारे पास फैमिली आईडी का होना ज़रूरी है। और यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड here, तो सबसे पहले यहाँ पे हम एप्लीकेशन फॉर्म है उसको डाउनलोड करेंगे, कंप्लीट इसको फिल करेंगे। बेसिक सी डिटेल है दोस्तों, हिंदी में इसको फिल कर लेना है। Name, father name, mother name, हमारे मार्कशीट, रोल नंबर, सब्जेक्ट, वो सारे फिल कर लेने हैं। और यहाँ पे जो हमारी फ़ोटो लगानी है यहाँ पे फ़ोटो लगेंगी और जो आपके टीचर हैं उनके सिग्नेचर होंगे। और राइट साइड में जो ऑप्शन दे रखा है अधिकारी के सिग्नेचर का, यहाँ पे भी हमें जिस विद्यालय से हमने पास किए वहाँ पे टीचर के साइन और स्टैम्प लगवानी है, साथ में फ़ोटो पे भी, ठीक है। तो कंप्लीट उसको फिल करने के बाद ही हमें ऑनलाइन की प्रोसेस की तरफ बढ़ेंगे। और यहाँ पे हम चार्जेस देख लेते हैं। सबसे पहले फर्स्ट कॉपी है जो बाई पोस्ट है वो पाँच सौ रुपये चार्जेस है और बाई हैंड या अर्जेंट में चाहिए तो आठ सौ रुपये। सेकंड कॉपी आठ सौ रुपये बाई पोस्ट और बाई हैंड और अर्जेंट में चाहिए तो ग्यारह सौ रुपये। और थर्ड कॉपी के लिए हज़ार रुपये जो बाई पोस्ट के द्वारा चार्जेस होगा और बाई हैंड तेरह सौ रुपये। तो यहाँ पे आप अपना जो चार्जेस है उसका स्ट्रक्चर देख सकते हैं जो हमारी ऑनलाइन फीस कटेगी, ठीक है।
और ऑनलाइन फ़ीस कटने के बाद ही जो हमारी मार्कशीट है वो बाई पोस्ट हमारे घर पे सेंड कर दी जाएगी बोर्ड के द्वारा, ठीक है। ये सेकंड नंबर फॉर्म है, डिक्लेरेशन फॉर्म, इसको भी हमें कम्प्लीटली फिल कर लेना है। यानी कि दो फॉर्म है, फर्स्ट ऊपर जो हमने देखा और ये बीच में सेकंड पे फीस स्ट्रक्चर था, तो थर्ड वाला डिक्लेरेशन वो कंप्लीट फिल करके हमें अपलोड करना है। तो चलिए ऑनलाइन प्रोसेस की तरफ बढ़ते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले I have family ID वाले ऑप्शन को चूज़ करेंगे। अगर हमारे पास नहीं है या सेकंड ऑप्शन चूज़ करेंगे तो ये रीडायरेक्ट कर देगा फैमिली आईडी की साइट पे कि सबसे पहले अपनी फैमिली आईडी बनवा लें, ठीक है। तो यहाँ पे फैमिली आईडी एंटर करेंगे। फैमिली आईडी एंटर करने के बाद click here to fetch family data वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद जो मेंबर अप्लाई कर रहा है, यानी कि मेरी मार्कशीट गुमी है, मान लीजिए मैं अप्लाई कर रहा हूँ, तो यहाँ पे अपना नेम सेलेक्ट करना है और सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जो मोबाइल नंबर हमारा फैमिली आईडी में दर्ज है उस मोबाइल पर वन टाइम पासवर्ड आया। जैसे हम ओटीपी एंटर करेंगे, ओटीपी एंटर करने के बाद क्लिक here to verify करेंगे। वेरीफाई करने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार से डिटेल खुल के आ जाएंगी। यहाँ पे जो हमारी फैमिली आईडी से डिटेल वो फिल हो गई है। कुछ डिटेल वो हमें फिल कर लेनी है, जैसे मदर नेम, हमारी class, roll number, year, select session, ठीक है, फिर इंस्टीट्यूट का नेम, हमारी मेल आईडी, वो सारी की सारी डिटेल हमें वन बाय वन फिल कर लेनी है। तो चलिए मैं यहाँ पे डिटेल फिल कर लेता हूँ। यहाँ पे देखिए मिडल, मैट्रिकुलेशन या फिर सीनियर सेकेंडरी या सेकेंडरी हरियाणा ओपन से है, senior secondary Haryana open, D Ed, H TET, ठीक है। तो यहाँ पे जिस भी मार्कशीट के लिए अप्लाई कर रहे हैं वो हमें यहाँ से चूज़ कर लेनी है। उसके बाद किस जो सेशन है वो चूज़ करेंगे, किस ईयर में हमने पास किया वो चूज़ कर, फिल कर लेना है। उसके बाद अपने इंस्टीट्यूट का नेम है यहाँ पे फिल कर लेना है। फिल करने के बाद हमारे सामने देखिए जो नेक्स्ट स्टेप है डिमांड टाइप, ठीक है, हमें यहाँ पे सेलेक्ट कर लें। तो चलिए यहाँ पे डिटेल फिल कर दिए। अब यहाँ पे प्लीज़ सेलेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे देखिए ऑर्डिनरी फर्स्ट कॉपी है तो उसकी फर्स्ट कॉपी चूज़ करेंगे, अगर सेकंड कॉपी है तो सेकंड। और इसकी फ़ीस स्ट्रक्चर मैंने अभी पिछली बताया है कि भाई ये ये फ़ीस लगेगी, तो उसके अकॉर्डिंग अपनी जो पहली बार मंगवा रहे हैं तो फर्स्ट टाइम, सेकंड बार मंगवा रहे हैं तो सेकंड टाइम, सेकंड कॉपी, तो इस प्रकार से हमें यहाँ पे चूज़ कर लेना है, ठीक है। और उसी के अकॉर्डिंग हमारी ऑनलाइन फ़ी कटेगी। अब हमें स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा नीचे आना है। उसके बाद I agree करेंगे। एग्री करने के बाद यहाँ पे वर्ड वेरिफिकेशन दिया, इसको एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद हमारे सामने जो नेक्स्ट स्टेप है वो ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए हम सारी की सारी डिटेल है वो एक बार यहाँ से क्रॉस चेक कर लेंगे कि सारी की सारी डिटेल हमारी अच्छे से फिल हो गई हैं। सारी की डिटेल चेक करने के बाद ही हम आगे नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे।
यहाँ उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आ गया अटैच अनेक्चर का। यहाँ पे जो हमने फॉर्म जो हमारे टीचर से साइन करवाए हैं, साइन दोस्तों हमारी फ़ोटो पे भी स्टैंप और सिग्नेचर होने चाहिए टीचर के, और जो राइट साइड में एक ऑप्शन होता है अधिकारी के साइन का, वहाँ पे भी साइन करवाने हैं हमने, ठीक है। और जहाँ पे भी हमने फोल्डर में वो फॉर्म सेव किया हुआ है, एक पीडीएफ बना लेना है दोनों फॉर्म का, और उसके साइज़ है वो 500 केबी से कम रखना है, ठीक है। पीडीएफ फॉर्मेट उसको यहाँ पे हमें अटैच कर लेना है। अटैच करने के बाद सेव अनेक्चर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे देखिए हमारा जो फॉर्म है वो अटैच हो गया। तो यहाँ पे मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। चलिए मैं इसको ओपन करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा डिक्लेरेशन फॉर्म है और यहाँ पे जो हमने फॉर्म फिल किया है वो आ रहा है। और यहाँ पे देखिए फ़ोटो पे भी स्टैंप लगी हुई है और सिग्नेचर, और उसके राइट साइड में भी हमारे जो टीचर है उसके साइन और स्टैंप है। और यहाँ पे सारा सारा कंप्लीट फिल कर लेना है, कटिंग नहीं करनी है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद मेक पेमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। पेमेंट आप debit card, credit card, net banking जैसे भी करना चाहो यूपीआई से वो कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए हमारी फ़ी है, मैं फर्स्ट कॉपी मंगवा रहा हूँ तो यहाँ पे फाइव हंड्रेड रुपीज़ है। उसके बाद पे करेंगे। यहाँ पे पेमेंट का टाइप जिस भी तरीके से आप पे करना चाहते हैं वो यहाँ से चूज़ कर लेंगे। तो चलिए मैं यहाँ पे चूज़ करके जो पेमेंट है उसको पे कर देता हूँ। उसके बाद हमारे जो डिटेल एंटर की है, मान लीजिए कार्ड से एंटर कर रहे हैं तो कार्ड हमारे मोबाइल पे ओटीपी प्राप्त होगा, वो ओटीपी हमें यहाँ पे एंटर कर लेना है। एंटर करने के बाद यहाँ पे सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद जो हमारी ट्रांजैक्शन है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगी। और उसके बाद हमारे सामने देखिए कुछ इस प्रकार का पेज खुल के आ जाएगा। यहाँ पे देखिए जो हमारी रसीद है वो जनरेट हो गया है। तो यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो देखिए हमारी सक्सेसफुली ऑनलाइन मार्कशीट के लिए अप्लाई हो गया है। और यहाँ पे हमारी सरल आईडी नंबर यानी हमारा जो एप्लीकेशन नंबर है वो जनरेट होके आ गया है। इससे हम अपने स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। इसके एक हमें प्रिंट आउट लेके हमें अपने पास सेव रख लेना है। और स्टेटस चेक करने के लिए एक न्यू टैब ओपन करेंगे और वहाँ पे सरल जो पोर्टल है उसको ओपन कर लेना है। और यहाँ पे ट्रैक एप्लीकेशन वाला ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम सबसे पहले डिपार्टमेंट का नेम चूज करेंगे, board of school education Haryana. उसके बाद नीचे सर्विसेज टाइप करेंगे, डुप्लीकेट सर्टिफिकेट सेलेक्ट करना है, ठीक है। उसके बाद जो हमने एप्लीकेशन कॉपी किया था वो यहाँ पे पेस्ट करेंगे और चेक स्टेटस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से हम अपनी मार्कशीट के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन होने के बाद हमारी एक महीने के अंदर मार्कशीट है वो स्पीड पोस्ट द्वारा यानी कि बाई पोस्ट द्वारा हमारे घर पे आ जाएगी। अगर किसी प्रकार का डाउट रहता है दोस्तों आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और आज की वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी प्रकार की अपडेट मैं आप तक लेकर आता रहता हूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।